Good morning classics! तो आज हम new chapter पढ़ेंगे इसका नाम है Understanding Elementary इसमें हम लोग क्या पढ़ेंगे? जैसे एक line segment क्या होता है? Line segment जिसमें two end point हो उस line segment को हम measure करना सीखेंगे कैसे हम measure करता है? तो measure करने का अगर यह line segment है तो इसको measure करेंगे कैसे करेंगे? एक हम लोग measure कर सकते हैं observe करके observe का मतलब ऐसे हम दूर से देख के सूचेंगे observe करेंगे कौन सा छोटा line है और कौन सा बड़ा line है मैंने दो line segment बनाया ब्रा किया आज हम यह जाने के कैसे एक तो observe करके हम लोग देख सकते हैं दूसरा हम लोग ट्रेस करके देख सकते हैं कि यह कितने कितने centimeter या फिर inch या फिर जो भी ठीक है और थर्ड हम लोग इसके help से यह measure करते हैं ruler and divider यानि हम ruler से और divider से हम लोग इसको check करेंगे यह कितने centimeter का है या तो बस यह है इसको हम लोग measure करना सीखेंगे ruler और divider से ruler मतलब scale और divider एक आता है तो आपकी book में draw up बना हुआ है compass के तरह होता है पर आते हैं exercise 5.1 में नेकिए बोला है first question here there are two path दो path दिये हुए है तो बोला इसमें चे कौन सा longer है कौन सा smaller है तो यहां भी आपको अपडर्व करके बताना है या पर कुछ ऐसे करके draw दिया है इसमें A से B ऐसे ऐसे करके जा रहा है यह A है यह B है अजुक्रा ऐसे से करके जा रहा है तो बोला कौन सा longer है कौन सा smaller है यह आपको पता दिजेगा देखे फिर उसके बाद आपका second question बोल रहा है कि there are four points in figure given block कोई four points दिया है तो question number second कुछ ऐसा है जहां मैं four point दिया है और A और D नाम देए उसकी आपको पहुचना है तेखे थे paying towards Pục फे tea घाया है अजा ही पताल रहा है कि सबसे पहले रहे होira से यहा गया but यह हो भुष से करने है डिन गश्जन लिझी पर डर्टी रोरितों अजा इसे उसे पर बिर फिर थर्ड पुजीशन पे पर एक पूने ऐगा। इसे जाएगा, घृत्र पूच्छन मोग पोचर धाल। कुछन में बताना है। प्र लुच्छन मेर्न नम थर्ड मेन बोला है डिविल के यूजिंग करके आपको पैरिमितर पाइंट करना है पैरिमितर चाइंगर ऐ, ब, C, पैरिमितर यानि, साइट, उसको प्लस कर देज़े दिविटर से देखके यही हो जाएगा A, B, B, C, S, N फिर हो जाएगा फिर आरहा है बोल ला है Q5 Q4 भरिएगा आप उसे फील कर लिजेगा Q5 Verify whether the following equality is hold by measuring length यहां पे भी आपको measure करना है Q1 में देखें कुछ line segment दिये है वो भी आप measure कर लिएगा ठीक है, ruler से ruler और divider के help लिए मैं आप इसे फब को measure भी करना है आप उसे फिर मैं नेक्स बताऊंगी 5.2 5.1 आपकोट करेंगा Q5 Q5 Q5